किसी ने बड़ी अच्छी बात कही है कि अगर गुस्सा आए तो पहले सौ तक गिन लेना और अगर बहुत गुस्सा आए तो पहले एक हज़ार तक गिन लेना। हेलो, मैं हूँ अर्चना तिवारी और आज की स्टोरी है एक व्यापारी की। एक व्यापारी होता है, उसे विदेश में जाके व्यापार करना होता है, उसे बहुत सारा पैसा कमाना होता है। अपने राज्य में वो उतना अच्छा पैसा नहीं कमा पा रहा था जो चाहता था। उसने अपने माता पिता से कहा, मैं बाहर जाना चाहता हूँ, मुझे व्यापार करना है, मुझे बहुत सा धन कमाना है। माता पिता ने कहा, अभी तुम्हारी उम्र शादी की हो गई है तो शादी कर लो, बाहर मत जाओ। उस माता पिता ने कहा, उसने शादी कर ली। जब शादी के आठ दस महीने हो गए तो फिर से उसने अपने माता पिता से कहा कि मैं बाहर जाना चाह रहा हूँ, मुझे व्यापार करना है। अपनी पत्नी से कहा तो पत्नी ने कहा कि जाइए, हमें अच्छा जीवन देना आपकी ज़िम्मेदारी है। व्यापारी चला गया, बाहर गया। जब गया तो उसकी पत्नी गर्भवती थी। बाहर गया, वहाँ पैसा कमाया, वहाँ से चिट्ठी भेजता था, पैसे भेजता था घर परिवार के लिए, माता पिता और पत्नी के लिए। उसने बहुत पैसा कमाया, बहुत सारा धन कमाया। जब अठारह बीस साल हो गए, फिर वो अपने राज में वापस आया। जब उसे वापस आना था तो उसने एक जहाज़ का टिकट कराया। पानी वाला जहाज़ था, ज़्यादा समय लगना था। उसने अपनी पूरी धन जो कमाया था साथ में लिया और उस जहाज़ में बैठा और चल दिया। जहाज़ में एक ज्ञानी पुरुष थे, बड़े उदास बैठे थे। उनसे व्यापारी ने पूछा कि क्या बात है, आप बड़े उदास हैं। उसने कहा, मैं भी इस राज में अपने ज्ञान को बेचने आया था, पर मेरे ज्ञान को किसी ने खरीदा नहीं। व्यापारी ने कहा, अच्छा बताइए, क्या ज्ञान है, क्या कोटेशन है, आप हमें बताइए क्या सूक्तियाँ हैं, हम खरीदना चाह रहे हैं। तो कहा, एक सूक्ति के, एक ज्ञान के पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएँ हैं। व्यापारी ने कहा, चलो ये मेरी कर्म भूमि है, पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएँ कुछ नहीं होती, इसके लिए तो इतना मैं कर ही सकता हूँ। उसने कहा, ठीक है। व्यापारी ने बस ज्ञान दिया, कभी भी जीवन में कुछ भी करना उससे पहले दो मिनट ज़रूर सोच लेना।
व्यापारी ने उसको ज्ञान लिया, पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएँ दी उसको और दोनों रास्ते में सफ़र करके घर आ गए। जब व्यापारी घर पहुँचा तो रात का समय था, द्वारपाल थे, क्योंकि वो पैसा वहाँ से बेचता था, यहाँ सब पैसे वाले हो गए। तो द्वारपाल ने रो चाहा कि जाके अंदर बताऊँ। राज, व्यापारी ने मना किया कि नहीं, बताइए मत, मैं अपनी पत्नी को सरप्राइज़ दूँगा। कोई बात नहीं, जब अंदर गया तो पत्नी एक पुरुष के साथ सो रही थी। व्यापारी को बहुत गुस्सा आया। व्यापारी बाहर निकला कमरे से और बारामदे में एक तलवार टंगी थी, उसको निकाला और पत्नी और उस पुरुष को मारना चाहा। जैसे उसने तलवार उठाई, उसे उस ज्ञानी की बात याद आ गई कि कुछ भी करने से पहले जीवन में दो मिनट ज़रूर सोच लेना। दो मिनट के लिए रुका और तो वैसे ये सोच के वो रुका और तलवार पीछे की तरफ़ खींची तो उसकी तलवार पीछे दीवार से टकरा गई, जिसमें थोड़ी आवाज़ हुई, उसकी पत्नी जग गई। पत्नी जैसे ही जगी देखा, कहा, अरे मेरे स्वामी, आप आ गए, इतने साल से हम आपका इंतज़ार कर रहे थे, हमारा तो जीवन ही ऐसे गुजर गया। खुश हुई, पत्नी के पास पहुँची। व्यापारी के मन में और गुस्सा आया पत्नी को देखकर कि मैं वहाँ व्यापार करके इतना पैसा कमा रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ और यहाँ सब ये कर, मेरी पत्नी ये कर रही है। इतने में पत्नी ने कहा, बेटा देखो तुम्हारे पिताजी आ गए, उनके पैर छुओ। बेटा उठ के आया और जैसे वो उठ के आया तो उसकी पगड़ी खुल गई जो बालों में उसने बाँध रखी थी। पगड़ी खुली तो उसके लंबे बाल देखकर पत्नी ने कहा, ये बेटा नहीं, आपकी बेटी है, इसके पिता पास नहीं थे तो मैंने इसे कभी किसी चीज़ का एहसास ना हो, इसलिए बेटे के तरीके और बेटी के तरीके दोनों के तरीके पाला है और आपने इसे देखा नहीं था अब तक, इसलिए ऐसा है। उस समय व्यापारी को यह याद आया कि ज्ञानी ने इतनी कीमती बात पाँच सौ स्वर्ण मुद्राओं में क्यों दी, कि इतनी कीमती बात थी तभी ज्ञानी ने पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएँ ली। जीवन में कुछ भी करने से पहले दो मिनट ज़रूर सोच लेना। इस तरह की ज्ञानवर्धक कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। लास्ट में यही कहूँगी कि कोई भी बड़ों की या ज्ञानी पुरुषों की बात जो भी कहते हैं उसमें कोई ना कोई सार ज़रूर होता है, निरर्थक कभी नहीं होती। धन्यवाद।